आंवले से कैसे सफ़ेद बालों को जड़ से काला करना है, लाइव रिजल्ट आपके साथ इस वीडियो में मैंने शेयर किया है।
सफ़ेद बालों को जड़ से काला करेगी और आपके बालों को टूटने से बचाएगी आज की रेमेडी में। आप सभी का दिल से welcome करती हूँ अपने चैनल jeewan beauty tips में। गाइस, आज मैंने आपके साथ डीआईवाई होममेड एक ऐसी रेमेडी शेयर की है जिसको लगाने से आपके जो सफ़ेद बाल हैं वो तो काले होंगे ही, साथ ही साथ जो आपके बाल बहुत ही ज्यादा झड़ रहे हैं, जैसे कि आप हेयर वॉश करते हैं, बालों में कंघी करते हैं, कोई भी हेयर स्टाइल बनाते हैं, उस टाइम आपके बाल बहुत ही ज्यादा झड़ते हैं, तो आप इस रेमेडी को जरूर अपने बालों पर लगा के देखिएगा, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। मोस्टली कुछ व्यूअर्स के ये कमेंट होते हैं बॉयज के कि दी क्या ये रेमेडी हम अपनी दाढ़ी और मूछों पर अप्लाई कर सकते हैं, तो डियर यस, आप इस रेमेडी को अपनी दाढ़ी मूछों पर, अपने सफेद बालों पर अप्लाई कर सकते हैं, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। छोटी सी वीडियो है, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो नीचे जो आप रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देख रहे हैं इसे क्लिक कीजिए और ग्रे में कन्वर्ट कर दीजिए। यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छी अच्छी और यूजफुल होम रेमेडीज देखने को मिलेगी।
तो चलिए गाइस देखते हैं कि आपको सुपर डुपर हेयर डाई कैसे तैयार करनी है। उसके लिए आपको लेना है लोहे की कढ़ाई या फिर लोहे का पैन ले लीजिए। इसमें ऐड कीजिए दो से तीन चम्मच आंवला पाउडर, जिसे हम गूसबेरी पाउडर भी कहते हैं। आपको गैस का फ्लेम ऑन कर लेना है, इस पर कढ़ाई रख दीजिए, बिल्कुल स्लो फ्लेम पर रखना है और थोड़ी सी इसमें आंवला पाउडर ऐड कीजिए और थोड़ी सी हल्दी पाउडर। अब आप सोच रहे होंगे कि दी ने हल्दी पाउडर क्यों यूज़ की है। जैसे कि बरसात का मौसम चल रहा है, बालों में फंगस इचिंग होती है, इसलिए थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड किया है। आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। अब आपको इसे अच्छी तरह से रोस्ट कर लेना है। साथ ही साथ इस वीडियो में मैं आपके साथ छोटे-छोटे बगैर बहुत ही मोटे-मोटे टिप्स शेयर करने वाली हूँ जो आपके बहुत ही आगे काम आने वाले हैं। आपको इस तरह से इसे अच्छी तरह से रोस्ट कर लेना है और रोस्ट करने के बाद इसमें आपको कौन-कौन सी चीज़ ऐड करनी है। गाइस, कुछ व्यूअर्स के ये कमेंट होते हैं कि दी हमारे बाल बहुत ही ज़्यादा जल्दी ऑयली हो जाते हैं, दो दिन के बाद ही हमारे बाल चिपकने लगते हैं, उनमें ऑयल आ जाता है, तो हम क्या करें। तो डियर, आप शैम्पू करते टाइम अपने बालों में एक लेमन का जूस ज़रूर ऐड कीजिए, इससे आपके बालों में ऑयलनेस नहीं आएगी। अब आपको इसे अच्छी तरह से रोस्ट करने के बाद इसमें ऐड करना है जी दो से तीन चम्मच coffee पाउडर। Coffee पाउडर मिलाने के बाद आपको इसमें ऐड करनी है हीना पाउडर यानी कि मेहंदी। आप कोई भी मेहंदी ले सकते हो, बट कुछ व्यूअर्स जे पूछते हैं कि दी आपने कौन सी मेहंदी यूज़ की है, इसलिए मैंने दिखाया है। मैंने यहाँ पर ऐड की है नूपुर हीना। आप किसी भी कोई भी हीना यूज़ कर सकते हैं जो आपके बालों पर सूट करती हो। बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग आपको हीना ऐड करनी है और इसमें थोड़ा-थोड़ा कर कर आपको अब पानी ऐड करना है और पानी को ऐड करते ही आपको इसे मिक्स करना है। आप देख सकते हैं मैं बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा पानी इसमें ऐड कर रही हूँ।
कुछ व्यूवर्स का ये भी कमेंट होता है कि दी हमारे बालों में बहुत ही ज़्यादा डैंड्रफ है, तो उसके लिए डियर आपको लेना है दो से तीन चम्मच कोकोनट ऑयल। इसमें ऐड कीजिए two tablespoon almond oil और थोड़ी सी कपूर। इसको मिक्स कर कर हेयर वॉश करने से पहले अपने बालों पर अप्लाई कीजिए, आपके बालों से डैंड्रफ छू मंतर हो जाएगी। आप देख सकते हैं कि आपको इस तरह से इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और एक मिनट तक इसे अच्छी तरह से लो फ्लेम पर चलाइए। एक मिनट के बाद आपकी डाई बिल्कुल बनकर इस तरह की तैयार हो जाएगी। आपको बिल्कुल इसी तरह की हेयर डाई चाहिए। अब आपको इसे एक घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देना है। एक घंटे के बाद आपको इसे कैसे अपने बालों पर अप्लाई करना है वो भी मैंने आगे आपके साथ इसी वीडियो में शेयर किया है, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिए। अब जिनके हेयर्स पर मैं ये डाई आपको अप्लाई करके दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं कि उनके बाल काफ़ी हद तक वाइट हो चुके हैं। आप देखिए यहाँ से फ्रंट साइड से बिल्कुल ही वाइट हेयर्स हैं। अब आपको इस डाई को लगाने के बाद कैसा रिजल्ट मिलने वाला है, लाइव रिजल्ट मैंने आपके साथ शेयर किया है इस वीडियो में। सबसे पहली बात कि गाइस आपको जब भी कोई हेयर पैक या फिर हेयर मेहंदी, आप कोई भी पैक यूज़ करते हैं अपने बालों पर, उसको लगाने से पहले शैम्पू की हेल्प से अच्छी तरह से बालों को वॉश कर लीजिए और उसके बाद अपने बालों पर अच्छी तरह से इस पैक को अप्लाई कर लेना है। कुछ व्यूवर्स के मोस्टली ये कमेंट होते हैं कि दी हमारे बालों में मेहंदी लगाने के बाद रेड कलर आता है, तो डियर उसका सल्यूशन ये है कि आपको अपनी मेहंदी में आंवला पाउडर और coffee पाउडर ज़रूर ऐड करना है। इस तरह करने से आपके बालों पर डार्क ब्राउन कलर का आएगा कलर, ना कि रेड कलर का। और हाँ, अगर आप मेहंदी अप्लाई करते हैं तो आप उसमें लेमन जूस भी ऐड कर सकते हैं, करड यानी कि दही भी यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि आपके बालों में शाइन भी बहुत ही अच्छी आएगी। आपको इस पैक को लगाने के बाद इसको एक घंटे के लिए ऐसे ही रेस्ट करने के लिए छोड़ देना है और एक घंटे के बाद आपको नॉर्मल पानी से अपने बालों को वॉश करना है, शैम्पू बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। मैं हर वीडियो में आपके साथ शेयर करती हूँ, बट फिर भी कुछ व्यूवर्स कमेंट कर कर जब पूछते हैं कि दी अब हमने नॉर्मल पानी से अपने बालों को वॉश करना है, ठंडे पानी से करें या फिर गर्म पानी से, तो डियर आपको बिल्कुल टैप वाले यानी कि टूटी वाले पानी से अपने बालों को वॉश करना है, ना ही आपका पानी गर्म हो और ना ही ज़्यादा ठंडा। हेयर वॉश करने के बाद आपको अपने बालों पर एक और काम करना है, वो है जी हेयर ऑयलिंग। जैसे ही आपने पैक लगा लिया, हेयर वॉश कर लिए, अब आपने बालों पर अच्छी तरह से आपको करनी है चंपी। चंपी करने के बाद आपको ऐसे ही छोड़ देना है और नेक्स्ट मॉर्निंग आपको अपने हेयर वॉश करने हैं। अगर आप ऐसे नहीं छोड़ सकते तो आप दो से तीन घंटे के लिए ऑयलिंग करने के बाद छोड़ दीजिए और फिर आप शैम्पू कीजिए। आप देखेंगे कि आपके बालों पर कितना प्यारा hair colour आया है। ये डाई लगाने के बाद आप मार्केट वाली डाई लगाना बिल्कुल भूल जाओगे। इसका हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट आपको मिलेगा।
आप छोटी उम्र के हैं, बड़ी उम्र के हैं, लड़के हैं, लड़कियां हैं, आप सभी इसे यूज़ कर सकते हैं बेफिक्र होकर। आप इसे अपनी दाढ़ी मूछों पर भी अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस आज का पैक आपको कैसा लगा, कैसा रिजल्ट मिला, अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे कमेंट कर कर आप कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपके मन में कोई भी क्वेश्चन है। तो अब एक घंटे के बाद हम इसे वॉश करेंगे और वॉश करने के बाद आप लाइव रिज़ल्ट देख सकते हैं कि कितना औसम और प्यारा रिज़ल्ट आया है। बिल्कुल डार्क ब्राउन कलर के बाल हो चुके हैं, आपको भी बिल्कुल ऐसा ही रिजल्ट मिलेगा।
अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो, थोड़ी सी भी यूजफुल लगी हो, इंटरेस्टिंग लगी हो, तो इस वीडियो के लिए एक लाइक तो बनता है। जाते हुए मेरी इस वीडियो को लाइक कीजिए, आपके एक एक लाइक से मुझे बहुत सारी मोटिवेशन और सपोर्ट मिलती है। गाइस अपना प्यार मेरे चैनल पर इसी तरह बना के रखिए, मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए, अपना प्यार दीजिए और अच्छी अच्छी रेमेडीज देखते रहिए। तो गाइस मिलते हैं मेरी नई और नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा। अगर आप इस वीडियो से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई आपको जरूर दूंगी। तो गाइस मिलते हैं मेरी नई और नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा। Thanks for watching, take care, bye bye.
Dear, आप जहाँ भी सोशल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं, फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, इंस्टाग्राम, वहाँ पर मेरी इस वीडियो को ज़रूर ज़रूर शेयर कीजिएगा। अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि वो भी इस होममेड डाई का बेनिफिट ले सकें और अपने सफ़ेद बालों को काला कर सकें। तो गाइस ये जो ऊपर आप एंड स्क्रीन पर वीडियोस देख रहे हैं, इन्हें क्लिक कीजिए और वॉच कीजिए, क्योंकि ये वीडियोस आपके बहुत ही काम आने वाली हैं। अगर आपको हेयर से रिलेटेड या फिर स्किन से रिलेटेड कोई भी किसी तरह की भी प्रॉब्लम है तो आप मेरे चैनल पर ज़रूर विजिट कीजिएगा। Bye bye.